प्रिय विद्यार्थियों, आज हम देखेंगे नाभिकीय बलों के गुण और meson सिद्धांत। तो सबसे पहले हम देखने जा रहे हैं नाभिकीय बलों की प्रॉपर्टीज क्या हैं। तो नाभिकीय बलों की प्रॉपर्टीज हैं, सबसे पहली हमारी प्रॉपर्टी आती है लघु परास बल, यानी शॉर्ट रेंज फोर्स। नाभिकीय बल शॉर्ट रेंज फोर्सेस हैं, ये केवल नाभिक के अंदर ही काम करते हैं और नाभिक के बाहर ये काम नहीं करते हैं, और इनकी परास लगभग दो फर्मी तक होती है और एक फर्मी टेन के पावर माइनस फिफ्टीन मीटर के बराबर है, इसलिए हम इसको फेमटोमीटर भी कहते हैं। अब चूंकि ये केवल नाभिक के अंदर और बहुत कम दूरी तक है, इसलिए ये लघु परास बल है। इन बलों की प्रकृति कैसी है ये अब हम देखते हैं। नाभिकीय बल पॉइंट फाइव फेमटोमीटर से दूरी या इससे कम की दूरी पर प्रतिकर्षण प्रकृति के हो जाते हैं, लेकिन पॉइंट फाइव से अधिक की दूरी पर ये दो फर्मी तक की दूरी पर ये आकर्षण प्रकृति के हो जाते हैं, यानी कि ये दोनों ही तरह के हैं, आकर्षण प्रकृति के भी और प्रतिकर्षण प्रकृति के भी। लेकिन बहुत कम दूरियों पर ये प्रतिकर्षण प्रकृति के हैं और, अ, पॉइंट फाइव से अधिक फर्मी की दूरी पर, यानी दो फर्मी की दूरी तक जहाँ तक के नाभिक की परास है वहां तक ये आकर्षण के और प्रबल आकर्षण के बल होते हैं। अब है इनकी स्पिन निर्भरता कि प्रयोगों में ऐसा पाया गया है कि ड्यूट्रॉन की जो स्पिन अवस्था समांतर होती है तो ही ये बद्ध अवस्था का निर्माण करता है। और ये भी पाया गया कि आपके पास जो सिंगलेट स्टेट है और ट्रिपलेट स्टेट है, यानी कि सिंगलेट स्टेट का मतलब प्रति समांतर अवस्था है स्पिन अवस्था, ट्रिपलेट स्टेट का मतलब समांतर स्पिन अवस्था है, उन दोनों के लिए नाभिकीय बल अलग-अलग पाए गए हैं। सिंगलेट इंटरेक्शन को हम मान सकते हैं कि वो पाउली एक्सक्लूजन प्रिंसिपल का परिणाम है, क्योंकि पाउली एक्सक्लूजन प्रिंसिपल कहता है, पाउली का अपवर्जन नियम कहता है कि दो समरूप कण सभी जिनके लिए सभी क्वांटम सम-, नंबर समान हो ऐसा नहीं हो सकता, यानी कि दो समरूप कण उन अवस्थाओं में रह सकते हैं जिनके के लिए कम से कम एक क्वांटम संख्या भिन्न होगी। और इसको हम, अ, ट्रिब्यूट करते हैं अपने एनपी फोर्सेस के लिए, लेकिन पीपी फोर्सेस के लिए जो एंटी पैरेलल स्पिन है वो ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाती है। उसका रीज़न है कि कुलाम्बियन इंटरेक्शन भी उसमें काम करते हैं। अब हम जाते हैं अगला गुण, वो है संतृप्तता का गुण। और हमने ये देखा है कि बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन जो है वो कांस्टेंट है, यानी कि आपके पास जो एक न्यूक्लियॉन है वो अपने निकट स्थित दूसरे न्यूक्लियॉनों से ही इंटरेक्ट करता है, उसके कारण ही उस पर बल लगता है। इसलिए हम ये कहते हैं कि नाभिकीय बल कैसे हैं, संतृप्त बल हैं, क्योंकि अगर ये संतृप्त नहीं होते तो एक न्यूक्लियॉन पर बाकी नाभिक में स्थित न्यूक्लियॉनों के कारण भी बल लगता, और बल लगता तो बाइंडिंग एनर्जी जो है वो प्रोपोर्शनल टू ए स्क्वायर होती, जबकि हमने पाया है बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन लगभग स्थिर है, इसलिए ये बल कैसे हैं, संतृप्त बल हैं।
अब ये भी पाया गया कि आपके पास न्यूक्लियनों की स्पिन और कोणीय संवेग के कारण नाभिक में टेंसर बलों की उपस्थिति हो जाती है। अकेंद्रीय घटकों की उपस्थिति उसमें हमें प्रमाणित होती है। क्यों होती है? क्योंकि दो न्यूक्लियनों को मिलाने वाली रेखा और स्पिन अक्ष के मध्य जो बनने वाला कोण है, वो नाभिकीय स्पिन पर निर्भर करता है। और ये निर्भरता बताती है कि नाभिकीय बलों में अकेंद्रीय घटक भी उपस्थित है। और इसका प्रमाण हम दे सकते हैं कि नाभ ड्यूट्रॉन में जब एक प्रोटॉन और एक न्यूट्रॉन की उपस्थिति होती है तो कुल चुंबकीय आघूर्ण आपके पास point eight seven eight six six mu B हो जाना चाहिए, परंतु हमें ये मिल जाता है point eight five seven four mu B के बराबर। और ये जो अंतर है, ये केवल हम तभी समझा सकते हैं जबकि हम नाभिकीय बलों में अकेंद्रीय घटों की टेंसर बलों की उपस्थिति को माने। अब अगला गुण है कि जो नाभिकीय बलों में है, वो विनिमय होता है किसी ना किसी कण का दोनों प्रोटॉनों और न्यूट्रॉनों के मध्य, जिसके वजह से ये बल लगते हैं, यानी कि ये बल एक्सचेंज बिहेवियर के कारण हमारे पास अपीयर होते हैं। अब ये कैसे होते हैं, इसको हम और विस्तार में मेसॉनिक सिद्धांत से समझेंगे। अगला गुण है आवेश समिति का गुण। ऐसा पाया गया कि आपके पास प्रोटॉन प्रोटॉन और न्यूट्रॉन न्यूट्रॉन के मध्य लगने वाला बल समान होता है। क्यों समान होता है? क्योंकि नाभिकीय बल आवेश सम्मित है। केवल तब मान सकते हैं हम जबकि हम प्रोटॉन प्रोटॉन के मध्य लगने वाले कुलाम्बियन प्रतिकर्षण बल को छोड़ दें, जैसा कि हमने स्पिन निर्भरता में भी देखा है कि प्रोटॉन प्रोटॉन के लिए जो स्पिन निर्भरता है वो अलग प्रकार की हो जाती है। इसलिए हम ये देखते हैं कि आपके पास जो प्रोटॉन प्रोटॉन के मध्य जो अंतर आया न्यूट्रॉन न्यूट्रॉन के बलों से, वो किस सिर्फ़ वजह किस वजह से अपीयर हुआ? क्योंकि प्रोटॉन प्रोटॉन के मध्य कुलाम्बियन प्रतिकर्षण बल भी काम करता है। तो अब हम इसको एक उदाहरण से भी समझ सकते हैं कि हमारे पास हमें जो हीलियम थ्री की बंधन ऊर्जा मिलती है, वो 7.711 MeV मिलती है, जबकि मेरे पास जो वन एच टू ड्यूट्रॉन की बंधन ऊर्जा मिलती है one point eight point four eight two MeV मिलती है। और इन दोनों के मध्य जो ऊर्जाओं का अंतर है, वो मुझे मिलता है पॉइंट सेवन सेवन एमईवी के बराबर। अब यहाँ अगर मैं देखूँ तो जो हीलियम थ्री है, इसमें आपके पास प्रोटॉनों की संख्या दो है और न्यूट्रॉनों की संख्या एक है, जबकि यहाँ पर मेरे पास प्रोटॉनों की संख्या एक है और न्यूट्रॉनों की संख्या मेरे पास दो है। वन एच थ्री है, ये ट्रिटियम है। तो आपके पास ये वन एच थ्री और ये है two H two H E four, यानी कि दोनों का जो परमाणु क्रमांक है वो अंतर है, एक का दो है, दूसरे का एक है, लेकिन द्रव्यमान संख्या दोनों के समान है, तीन है। तो हीलियम थ्री में मैं जब देखती हूँ तो मुझे जो प्रोटॉनों की संख्या मिलती है वो मिलती है दो और न्यूट्रॉनों की संख्या मिलती है एक, जबकि वन एच ई थ्री में यानी ट्रिटियम में जब मैं काम करती हूँ तो मुझे प्रोटॉनों की संख्या मिलती है एक और न्यूट्रॉनों की संख्या मुझे मिलती है दो, यानी कि यहाँ दो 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 एन एन बल लग रहे हैं, यहाँ पर एक एन एन बल की उपस्थिति मुझे दिखेगी और यहाँ पे प्रोटॉन पी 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 बल की उपस्थिति दिखेगी। तो इसके मध्य जो ऊर्जा का अंतर है वो केवल इनके कुलाम्बियन इंटरेक्शन के कारण ही अपीयर हो रहा है। इसको सिद्ध करने के लिए हम मान लेते हैं कि कुलाम्बियन प्रतिकर्षण ऊर्जा हम ज्ञात कर लेते हैं और कुलाम्बियन प्रतिकर्षण ऊर्जा का मान मिलता है six by five K K square upon R. यहाँ मैं ये सब जो भी मान है इन कॉन्स्टेंट्स के मैं रख देती हूँ। के का मान नाइन इंटू टेन की पावर नाइन है, क्यू का मान one point six into ten की माइनस नाइनटीन है और आर का मान two point four two four into ten की पावर माइनस फिफ्टीन मीटर है। ये सब जब मैं मान रखती हूँ तो मुझे कुलामिन प्रतिकर्षण ऊर्जा का मान वही मिलता है जो कि इन दोनों के मध्य के ऊर्जा का अंतर है, जो ये बताता है कि आपके पास कि इन दोनों बंधन ऊर्जाओं का अंतर केवल कुलाम्बियन प्रतिकर्षण बल के कारण ही आया है। अब हम चाहते हैं कि आपके पास नाभिकीय बलों का meson सिद्धांत क्या है, जो कि हमने विनिमय व्यवहार में भी देखा। अब इसके पीछे कुछ के, इसके पीछे के कुछ इतिहास में हम जाएं कि वे meson सिद्धांत कैसे आया, तो हमने नाभिकीय बलों को पाया है कि वो विनिमय प्रकृति के बल हैं। अब विनिमय प्रकृति के बल हैं तो ये डिपेंड करता है कि आकर्षण होगा या प्रतिकर्षण होगा, ये डिपेंड करेगा कि कण की अवस्था कैसी है। अब हालांकि कण की अवस्था कैसी है, आकर्षण का बल होगा, प्रतिकर्षण का बल होगा, ये सब हम कुछ समझा नहीं पाए, संतुष्टिकोण इसका कोई हम संतुष्टिजनक कोई जवाब नहीं दे पाए, लेकिन ये बल गणितीय रूप से नाभिक के संततता गुण की ठीक से व्याख्या करते हैं, ये हम स्पष्ट कर पाए। अब इसकी खोज कैसे हुई कि ये विनिमय व्यवहार के हैं, तो सबसे पहले जब न्यूट्रॉन की खोज हुई तो हाइजेनबर्ग ने सुझाव दिया कि जब एक न्यूट्रॉन प्रोटॉन से इंटरेक्ट करता है तो उसके मध्य इलेक्ट्रॉन का विनिमय करता है। इसी तरह जब प्रोटॉन न्यूट्रॉन से इंटरेक्ट करता है तो भी इलेक्ट्रॉन का विनिमय होता है। तो इसको उसने समझाया और ये कहा कि जब प्रोटॉन एक इलेक्ट्रॉन को ग्रहण कर लेता है तो वो न्यूट्रॉन में बदल जाता है, और इसी प्रकार एक न्यूट्रॉन जब इलेक्ट्रॉन का उत्सर्जन कर देता है तो वो प्रोटॉन में बदल जाता है। इस प्रकार केवल एक ही न्यूट्रॉन और एक ही प्रोटॉन केवल एक बार में अन्योन्य क्रिया करते हैं, इसलिए इसमें संतृप्तता का गुण होता है। यानी एक्सचेंज बिहेवियर जो समझाया गया हाइजेनबर्ग के द्वारा, वो इलेक्ट्रॉन के एक्सचेंज के द्वारा समझाया गया। अब अगला जो, जब अगला जो हमारे पास सिद्धांत आता है वो है फर्मी का। फर्मी ने जब बीटा क्षय की व्याख्या की, क्योंकि हमें मालूम है कि नाभिक में से कण निकलते हैं, इलेक्ट्रॉन निकलता है, पॉजिट्रॉन निकलता है, अल्फा पार्टिकल निकलते हैं, तो जब फर्मी ने बीटा डीके को समझाने की व्याख्या की, समझना चाहा, तो उसने सुझाव दिया कि प्रोटॉन और न्यूट्रॉन के मध्य जब अन्योन्य क्रिया होती है तो इलेक्ट्रॉन के अतिरिक्त एक कण और निकलता है जिसे हम न्यूट्रिनो कहते हैं। तो यानी दो पार्टिकलों का विनिमय वहां हो रहा है, एक तो हो रहा है इलेक्ट्रॉन का विनिमय और दूसरा हो रहा है न्यूट्रिनो का विनिमय। तो फर्मी ने क्या कहा कि जो न्यूट्रॉन है वो इलेक्ट्रॉन और न्यूट्रिनो का उत्सर्जन कर प्रोटॉन में बदल जाता है, और जो प्रोटॉन है वो पॉजिट्रॉन और न्यूट्रिनो का उत्सर्जन कर न्यूट्रॉन में बदल जाता है। तो इस रिएक्शन को हमने इस तरह से लिख दिया कि P बदला किसमें, N बदला किसमें, प्रोटॉन में, कब, जबकि उसने इलेक्ट्रॉन का उत्सर्जन किया और एंटी न्यूट्रिनो का उत्सर्जन कर दिया।
प्रोटॉन बदल गया न्यूट्रॉन में जब उसने पॉजिट्रॉन का उत्सर्जन किया और न्यूट्रॉनों का उत्सर्जन किया। जब इसके द्वारा हम, इस विनिमय के द्वारा जब हमने नाभिकीय बलों की प्रबलता का मान निकालना चाहा तो वो हमें बहुत कम मिला। और इसलिए हमने कहा कि ये जो नाभिकीय, हालाँकि ये बहुत अच्छा सुझाव है कि इलेक्ट्रॉन और न्यूट्रिनो के विनिमय से नाभिकीय बल काम कर रहे हैं, लेकिन मुझे चूँकि इससे बलों की प्रबलता का मान उतना नहीं मिला तो इसलिए युकावा ने नाभिकीय बलों का मेसान सिद्धांत दिया। उसने क्या प्रस्ताव किया युकावा ने कि आपके पास जब नाभिकीय बल कार्यकारी होते हैं, प्रोटॉन न्यूट्रॉन में बदलता है, न्यूट्रॉन प्रोटॉन में बदलता है, नाभिकीय अन्योन्य क्रियाएँ होती हैं, उस स्थिति में मेसान कणों का विनिमय होता है, पाई मेसान कणों का लेन देन होता है। और ये अब तक हम बहुत सारे विभिन्न द्रव्यमानों और बहुत सारे आवेश वाले मेसान कण खोजे जा चुके हैं। और शुरू में कॉस्मिक किरणों से एक म्यू मेसॉन भी पाया गया जिसका द्रव्यमान इलेक्ट्रॉन के मास का 200 गुणा था, लेकिन उससे हमें नाभिकीय अन्योन्य क्रिया के सही परिणाम नहीं प्राप्त हुए। तो उन्नीस सौ सैंतालीस में एक और द्रव्यमान कण की खोज हुई का सुझाव दिया गया जिसका द्रव्यमान इलेक्ट्रॉन के द्रव्यमान का 273 गुणा था, और इनके विनिमय के द्वारा हम नाभिकीय बलों की सीमित परास को और उसकी विनिमय प्रकृति को समझा पाए। और ये तीन प्रकार के पायोन पाए गए, एक तो पाई प्लस, पाई माइनस और पाई जीरो, यानी कि आवेशित पायान, पाई प्लस और पाई माइनस, और उदासीन पायोन पाई जीरो पाया गया। अब अन्योन्य क्रियाओं में पायोनों का ये पाया गया कि अब ये सुझाव दिया गया कि नाभिकीय अन्योन्य क्रियाओं में पायोनों का विनिमय होता है। तो प्रोटॉन और न्यूट्रॉन जब इंटरेक्ट करते हैं तो पायोन का या तो उत्सर्जन करते हैं या अवशोषण करते हैं। और इनका जो, चूंकि हम एक्सपेरिमेंट द्वारा नहीं इनका प्रूव कर पाए कि पायोन होते हैं, उसका रीजन क्या बताया गया कि जो पायोन है वो बहुत अल्प समय के लिए उत्सर्जित होते हैं और ये समय इतना अल्प है कि उसमें उस समय इनका प्रयोगों से डिटेक्शन संभव नहीं है। और इसको हम सिद्ध कर सकते हैं हाइजेनबर्ग के अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल द्वारा। और हाइजेनबर्ग का अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल मेरे पास क्या कहता है कि ऊर्जा की अनिश्चितता का मान किसी भी कण के और उसके समय की अनिश्चितता का मान एच क्रॉस की कोटि का होता है। तो यहाँ पर ये मान ले अगर हम कि दो पायोनों के मध्य जब, दो न्यूक्लियनों के मध्य जब इंटरेक्शन होता है तो पायोनों का उत्सर्जन होता है और वो उसके लिए 135 MeV ऊर्जा नाभिक उधार लेता है, न्यूक्लियॉन उधार लेता है। तो इसलिए इस ऊर्जा को हमने 135 MeV मानते हुए एच क्रॉस का मान रखते हुए जब डेल्टा टी का मान निकाला, यानी कि पाई मेसॉन के अस्तित्व काल का मान निकाला, तो वो हमें मिल जाता है 4.88 इंटू टेन की पावर माइनस ट्वेंटी फोर सेकेंड। और इस, इस समय में यह जो दूरी तय करेगा, चूंकि ये बहुत अल्प मास का कण है, इसलिए प्रकाश के वेग से गतिमान होगा। तो हमें इसके द्वारा जो तय की गई दूरी इस समय में मिलती है, वो मिल जाती है one point four six four ten की पावर माइनस फिफ्टीन मीटर, यानी फर्मी की कोटि की मिलती है, जो कि नाभिक की परास है। तो इससे ये सिद्ध हो जाता है कि अवशोषण, इसका हम डिटेक्शन क्यों नहीं कर पाए? क्योंकि इसका जो अस्तित्व काल है, इसका जो आयु काल है, वो बहुत अल्प है और प्रयोगों द्वारा इसमें इसका डिटेक्शन संभव नहीं है। और दूसरा हमें ये मिला कि इसके द्वारा जो तय की गई दूरी है, वो नाभिकीय त्रिज्या के अनुकूल है, इसलिए ये कण का उत्सर्जन होना प्रमाणित होता है। अब अब जब हमारे पास हम क्या करते हैं कि अन्योन्य क्रियाएँ हो रही हैं और पायोन के विनिमय से हो रही हैं तो हम उन्हें कैसे समझाएँ? इसको समझाने के लिए सबसे पहले आवेशित पायोन का विनिमय कैसे होता है, वो समझाया गया। यानी ये माना गया आपके पास जो न्यूट्रॉन है, वो धनात्मक पायोन का उत्सर्जन कर प्रोटॉन में बदल जाता है। इसको हम यूँ भी कह सकते हैं कि जो प्रोटॉन है, वो धनात्मक पायोन का उत्सर्जन कर न्यूट्रॉन में बदल जाता है। इसको हम पाई माइनस से भी समझा सकते हैं कि प्रोटॉन न्यूट्रॉन में कैसे बदलता है और न्यूट्रॉन प्रोटॉन में कैसे बदलता है। कि आपके पास जो न्यूट्रॉन है वो पाई माइनस यानी ऋणात्मक पायोन का उत्सर्जन कर प्रोटॉन में बदल जाता है और जो प्रोटॉन है वो ऋणात्मक पायोन को ग्रहण कर न्यूट्रॉन में बदल जाता है। इस प्रकार प्रोटॉन न्यूट्रॉन में बदल सकता है, न्यूट्रॉन प्रोटॉन में बदल सकता है, पाई माइनस का भी अवशोषण कर सकता है, उत्सर्जन कर सकता है, पाई प्लस का भी उत्सर्जन और अवशोषण हो सकता है। यानी कि हम ये कह सकते हैं कि आवेशित पायोन के उत्सर्जन के द्वारा प्रोटॉन न्यूट्रॉन में और न्यूट्रॉन प्रोटॉन में बदलता है। अब हम देखते हैं कि प्रोटॉन प्रोटॉन और न्यूट्रॉन न्यूट्रॉन के मध्य कौन से पायोन का विनिमय होता है। चूँकि प्रोटॉन प्रोटॉन के मध्य आवेश का कोई अंतर नहीं आ रहा है, ना न्यूट्रॉन न्यूट्रॉन में आवेश का अंतर आ रहा है तो हम ये मान लेते हैं कि उदासीन पायोन के विनिमय से ये दोनों अन्योन्य क्रियाएँ करते हैं तो हम इसको दर्शा सकते हैं कि प्रोटॉन प्रोटॉन में ही रहा, पाई ज़ीरो का इसने उत्सर्जन किया या अवशोषण किया, इसी तरह न्यूट्रॉन न्यूट्रॉन में ही रहा, इसने पाई ज़ीरो का या तो उत्सर्जन किया या अवशोषण किया। इस प्रकार से आवेशित पायोनों और उदासीन पायोनों के विनिमय के द्वारा हम नाभिकीय बलों को समझा पाते हैं। अब हम ये देखते हैं कि जब पायोन का विनिमय हो रहा है तो नाभिकीय बल कैसे लग रहे हैं। इसको समझने के लिए हम मान लेते हैं कि दो खिलाड़ी हैं, वो परस्पर गेंद को कैच करने का गेम खेल रहे हैं। इसको हम ये भी कह सकते हैं कि दो खिलाड़ी बैडमिंटन खेल रहे हैं, लेकिन हमारी शर्त ये है कि बैडमिंटन की जो कॉक है वो नीचे नहीं गिरनी चाहिए, वो लगातार गेम चलता रहना चाहिए। और जब गेम लगातार चलता रहना चाहिए, इसका मतलब दोनों के मध्य एक बॉन्डिंग होनी चाहिए। और वो बॉन्डिंग कैसी होती है, इस बॉन्डिंग में हम देखते हैं कि अगर इसने इसको दो ज़ोर से उछाला है तो इसको थोड़ा पीछे जाना पड़ेगा।
दूसरे दूसरे वाले व्यक्ति को, हम या दो व्यक्ति मान लेते हैं, मेरे पास एक ए व्यक्ति है और एक बी व्यक्ति है। ए ने अगर गेंद को तेज उछाला है तो इसको पीछे जाना पड़ेगा बी वाले को कैच करने के लिए, और अगर इसने धीरे से फेंकी है तो इसको कैच करने के लिए बी वाले को आगे आना पड़ेगा। इसी तरह बी वाले ने अगर गेंद फेंकी तेजी से तो ए वाले को पीछे जाना पड़ेगा, और अगर इसने धीरे से फेंकी है तो इसको आगे आना पड़ेगा ताकि गेंद नीचे ना गिर सके। तो जब हम ये देखते हैं कि इसका मतलब दोनों के मध्य जो दोनों का विस्थापन है, आगे पीछे वो गति कर रहे हैं और अलग अलग वेलोसिटी से गेंद फेंकी जा रही है, तो वे संवेग में परिवर्तन वहां होगा, और जब संवेग में परिवर्तन होता है तो बल लगता है। इसलिए हम कहते हैं कि जब किसी पार्टिकल का, अगर हम इसको प्रोटॉन और न्यूट्रॉन या प्रोटॉन प्रोटॉन मान लें, तो अगर पायोन का विनिमय हो रहा है तो उसके द्वारा संवेग में परिवर्तन के द्वारा एक बल भी वहां लगेगा। इसको समझने के लिए हम ये उदाहरण काम में ले सकते हैं कि जब किसी कण का विनिमय होता है तो बल वहां लगता है। इसीलिए हम कहते हैं कि न्यूक्लियर फोर्सेस में भी पाई मेसोनों के विनिमय से नाभिकीय फोर्सेस की उत्पत्ति होती है। धन्यवाद।